हाय, क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप अपने किसी फ्रेंड या रिलेटिव के साथ जा रहे हो कहीं पे और आप अचानक से एक गाना गाने लगते हैं और थोड़ी देर बाद वो आपका फ्रेंड और वो जो रिलेटिव जो भी है वो कहता है या कहती है कि यार ये गाना तो अभी मेरे दिमाग में चल रहा था, अब तुमने कैसे गा दिया? या फिर आपके साथ कभी ऐसा हुआ हो कि आप किसी इंसान से मिले और आपने एक विचारधारा उसके बारे में बना ली, आपने एक जो है अपनी इमेज सेट कर ली उसके बारे में और आगे चल के वही इमेज उसके बारे में सच साबित हुई, या फिर आपने कुछ ऐसे सपने देखे हों जो आगे जाके आज से एक महीने बाद, दो महीने बाद या कुछ सालों बाद सेम टू सेम सच हो गए हों, या आपने वो जगह पहले ही से देख रखी हो, मतलब आप जिस जगह पे गए हैं वो आपने पहले ही से सपने में देख रखी हो, क्या आपके साथ भी ऐसी चीज़ें होती हैं? तो हाय, मेरा नाम है akshey और शुरू करते हैं आज का सेशन जिसमें मैं आपको बताऊंगा ये सारी चीज़ें कितनी साइंटिफिक हैं। देखो होता क्या है ना, ये सारी की सारी चीज़ें सभी के साथ होती हैं, हम सारे ह्यूमन बींग्स के साथ ये सारी चीज़ें होती हैं और साइंटिफिकली प्रूवन है ये कि हमारा जो ये माइंड है, ये सिक्स सेंस क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखो हम जिसको छठा दिमाग, देखो हमारे पांच सेंसेस होते हैं ना, लेकिन जो हमारा सिक्स सेंस होता है उसको साइंटिफिकली भाषा में बोलते हैं ई एस पी। ठीक, ई एस पी का मतलब होता है एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन, जो आपको फील होके आ जाए, जो आपका इंट्यूशन कह रहा हो, आपकी गट फीलिंग कह रही हो। तो सोचो क्या हम अपनी इस गट फीलिंग को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं? क्या हम इस गट फीलिंग से अपनी लाइफ में कुछ चेंजेस ला सकते हैं? बिल्कुल ला सकते हैं। देखिए एक हमारे जो साइंटिस्ट कह लो, इनको साइकोलॉजिस्ट कह लो, तो José Silva नाम के एक साइकोलॉजिस्ट थे और मैं आपको बता दूं ये जो इनका कोर्स है ये इंडिया में भी अवेलेबल है, पचास हज़ार से डेढ़ लाख रुपए तक का कोर्स होता है ये। और हमारे जितने भी सक्सेसफुल सेलिब्रिटी हैं, चाहे वो अमिताभ बच्चन हो, चाहे आलिया भट्ट हो, चाहे शाहरुख खान हो, चाहे वॉरेन बफे हो, चाहे फिर हमारे आ, कोई भी सक्सेसफुल इंसान हो इस टाइम पे, ठीक है, उन सब ने ये वाली meditation technique अपनाई हुई है। तो इनके बारे में मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। देखिए ये क्या थे, ये पढ़े लिखे नहीं थे, ये स्कूल कभी नहीं गए, लेकिन ये पढ़ना और लिखना सीख गए अपने कज़न्स की मदद से। और उसके बाद उन्होंने एक फैक्ट्री में रिपेयरिंग का कुछ काम कराया, तो इनको इलेक्ट्रिक की काफ़ी नॉलेज हो गई, लेकिन इनका दिमाग हमेशा साइकोलॉजिस्ट बनने का था, मतलब ये चाहता था इनका दिल, और इन्होंने उसकी पढ़ाई भी करी आगे जाके। और उसी के बाद इन्होंने कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ एंशिएंट चीज़ें, कुछ एंशिएंट मॉन्क से मिलके, जिसको लोग करना छोड़ दिए थे, मेडिटेशन जो कि आपका अध्यात्म होता है, जो कि आपका हिंदी में अगर मैं मेडिटेशन को बोलूँ ध्यान लगाना, या फिर जो हमारे शिव जी करते हैं, आपने देखा होगा शिव जी एक पोजीशन में बैठे रहते हैं और कुछ सोचते रहते हैं। क्या आपने कभी जानने की कोशिश करी है कि शिव जी ऐसे क्यों बैठते हैं और वो क्यों इस तरह से आ, क्या कहते हैं, क्या जानने की कोशिश करते हैं? तो यही शिव को शिव बना देता है और हमको इंसान बना देता है। तो ये जो मेथड है, ये शिव जी जो करते हैं उसका पॉइंट वन परसेंट भी नहीं है शायद, लेकिन ये मेथड अगर आप अपने जीवन में अपना लेंगे तो आप पाएंगे क्या ये तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन आप खोएंगे क्या ये मैं आपको बता दूँ। आप एनजाइटी, डिप्रेशन, आपकी जो भी प्रॉब्लम चल रही है लाइफ में, आपकी कोई भी रिलेशनशिप प्रॉब्लम चल रही है या फिर आप क्या किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम चल रही है, मेंटल कॉन्फ्लिक्ट जो हो रहे हैं आपके दिमाग में, जो एक कॉन्फ्लिक्ट बना हुआ है, आप उन सबसे जो है निजात नहीं पा लेंगे। ऐसा नहीं है कि वो सारी प्रॉब्लम चली जाएंगी, उन सबके सॉल्यूशन मिल जाएंगे आपको। इस दुनिया में आपने सुना होगा हर चीज़ का सॉल्यूशन है, ठीक है। आपने सुना होगा कि पॉजिटिव रहिए, लेकिन पॉजिटिव हम रहें कैसे, क्योंकि हमारा दिमाग तो हमको पॉजिटिव रहने ही नहीं देता। दो मिनट अच्छा सोचते हैं, तीसरे मिनट जो है हमको लगने लगता है कि आ, अगर हम अच्छा सोचेंगे या फिर खुश रहेंगे तो हमारे साथ कुछ बुरा हो जाएगा। इसे फिलोफोबिया बोलते हैं कि अगर हम आ, क्या कहते हैं अच्छा सोच रहे हैं और कहीं ऐसा ना हो जाए कि मैं बहुत खुश हूँ तो अचानक से कुछ बुरा हो जाए। ये होती है नेगेटिव थिंकिंग, और इस थिंकिंग को आप हटा सकते हो। आपकी मान लो कोई बुरी आदत लगी है, किसी भी तरह की बुरी आदत है, अगर आप उसे छुड़वाना चाहते हो तो आप इस टेक्निक को इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देना चाहते हो या फिर कुछ बनना चाहते हो और वो चीज़ आप अचीव नहीं कर पा रहे हो, मतलब आपका जो कंसंट्रेशन पावर है वो वहाँ तक जा ही नहीं पा रहा है, तो आप ये मेथड अप्लाई करके अपने जीवन में कुछ भी पा सकते हो। क्यों? क्योंकि ये कोई जादू नहीं हो जाएगा, ये आपका माइंड जो है उस तरह से ट्रेन हो जाएगा। देखो हमारा क्या है ना कि जो माइंड होता है वो हम इतनी जगह, देखो एक ओम्स लॉ होता है, इन्होंने ही बताया, ये सब मैं नहीं बता रहा हूँ, एक ओम्स लॉ इन्होंने दिया है, इन्होंने नहीं दिया है, इन्होंने उसका रेफरेंस लिया है, ठीक है। जो हमारा माइंड होता है ना, आपको पता है कि वो एक तरह की इलेक्ट्रिकल उसमें जो है कॉन्फ्लिक्ट्स चलते रहते हैं, उसमें न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन सब होते हैं, साइंटिफिकली प्रूवन है, ठीक है। तो ओम्स लॉ क्या कहता है कि रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस जितना कम होगा करंट फ्लो उतना ज़्यादा होगा। रेजिस्टेंस का क्या मतलब होता है, जो भी हमारे हीट होती है ना, जैसे कि अगर आपका कोई सर्किट है उसमें हीट ज़्यादा पैदा हो रही है तो आपका करंट डाइवर्ट हो जाएगा। इसी तरह से ये हमारा माइंड है मान लो, ठीक। अब इसमें जो कंसंट्रेशन पावर है इसको अगर आपको हाई करना है तो आपको जो बाकी thoughts हैं, जो आपका माइंड इधर से उधर भाग रहा है, दो मिनट पहले आपने सोचा करियर के बारे में, फिर रिलेशनशिप के बारे में, फिर खाने के बारे में, फिर अपना पहनने के बारे में, है ना, तो आपने ये जो चीज़ें सोची इसको अगर आप हटा दोगे या फिर एक एक करके सोचोगे तो आपका कंसंट्रेशन पावर हाई होता चला जाएगा। आपका कंसंट्रेशन पावर हाई होगा तो ये जितनी भी प्रॉब्लम है एक एक करके आप सबसे निपट लोगे। अगर दस गुंडे आपके साथ <laughs> बॉलीवुड की मूवी में ऐसा होता है, ऐसा रियल लाइफ में नहीं होता कि दस गुंडे आपके ऊपर एक साथ टूट पड़े तो आप सबको तो एक साथ मार नहीं लोगे, आपको एक एक को मारना पड़ेगा, ठीक है। तो ये टेक्निक हमें यही सिखाएगी। हम आगे देखेंगे कि ये टेक्निक ऐसी क्या चीज़ है इसके अंदर जो आ, ये टेक्निक हमको सिखाने वाली है, ठीक। देखिए आपको करना क्या है इस टेक्निक में, मैं सबसे पहले आपको वेव्स ऑफ माइंड बताऊंगा, लेकिन आपको बता दूं चालीस दिन की होती है, तीस से चालीस दिन की, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ थर्टी टू फोर्टी डेज, बस तीस से चालीस दिन में आपकी लाइफ पूरी तरह से पलट जाएगी। आज तारीख है, हाँ आज तारीख है छः मार्च, ठीक है, और आप ये मान के चलो कि छः अप्रैल आते आते आपकी लाइफ आज से बदल चुकी होगी। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं या जब भी इन फ्यूचर आप ये वीडियो देखोगे तो आपकी लाइफ जो भी डेट है उस डेट से आप काउंट कर लेना चालीस दिन पे, तो आपकी लाइफ पूरी तरह से बदल जाएगी, ठीक है। हम देखते हैं कि जो हमारा माइंड है उसमें किस तरह की वेव्स होती हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको वेव्स समझा दूं <clears throat> जो कि José Silva जी ने बताई हैं अपनी बुक में, और मैं आपको बता दूं जो इनकी बुक है वो नंबर वन रेटेड है, उसको 4.5 रेटिंग मिली है फ्लिपकार्ट अमेजोन पे, ठीक है। और 91% जो है इस बुक को लाइक करते हैं, गूगल रेटिंग इसकी 91% है। तो इन्होंने कई लोगों पे इसका क्या कहते हैं टेक्निक अप्लाई करी है José Silva जी ने, और आ, मतलब आश्चर्यजनक रिजल्ट मिले। इनफैक्ट मैं आपको इनकी बेटी की स्टोरी भी बताऊंगा, पहले मैं आपको वेव्स ऑफ माइंड समझा दूं। देखिए हमारे जो वेव्स ऑफ माइंड हैं वो इन्होंने डिवाइड करे हैं पांच पार्ट में, alpha, beta, gamma, delta, theta. पहली बात, अच्छा आप समझो कि ये क्या होता है। अल्फा बीटा आप हर जगह देख लेते हो। <clears throat> देखो अभी जो कोरोना की वेव आई थी वो भी डेल्टा वेरिएंट आया था, है ना। देखो क्या होता है कि alpha, beta, A B C D E इस तरह से हमारे इंग्लिश में लेटर होते हैं, छोटा बड़ा छोटी बड़ी हमारे क्या कहते हैं जो हमारा हिंदी है उसमें वर्णमाला होती है, ठीक है। उसी तरह से ये ग्रीक लेटर्स के नाम है, alpha, beta, gamma, delta, theta, ठीक। तो सबसे पहली जो हमारी स्टेज होती है वो होती है अल्फा, ठीक। हमें बेसिकली इसी स्टेज पे पहुंचना है इस चीज़ को प्रैक्टिस करके, alpha state पे। देखो alpha state एकदम रिलैक्स स्टेज होती है, जब आप सो के उठते हो, मान लो एकदम फ्रेश होके उठते हो, एकदम आपको, आप इमेजिन करो आज सुबह का वो टाइम जब आप सो के उठे थे, थोड़ी देर के लिए आपके दिमाग में कोई टेंशन नहीं, आप बढ़िया उठते हो एकदम, और आपका मन होता है कि थोड़ी देर और सो जाए। ऐसा क्यों होता है? ऐसा दो रीज़न से होता है। जब आप सो के उठते हो तो आपका माइंड बहुत रिलैक्स होता है, बहुत शांत होता है, तो आपके मसल्स तो रिलैक्स करना चाहते ही हैं, आपको आलस तो लगता ही है, प्लस आपका मन होता है कि दिमाग से ये होता है कि मैं बहुत रिलैक्स हूँ, बहुत खाली, मतलब आपको कोई टेंशन उस वक्त नहीं आएगा, ठीक, जैसे ही आप सो के उठोगे। लेकिन हम लोग तुरंत जो है बीटा, गामा और बीटा और गामा पे पहुंच जाते हैं। कैसे? देखिए सेकंड जो स्टेज होती है वो होती है बीटा। बीटा क्या होती है? जैसे कि अभी जो आपकी स्टेज है, आप इस वीडियो पे फोकस कर रहे हैं, आप समझने की कोशिश कर रहे हैं चल क्या रहा है। आप जब भी किसी चीज़ पे फोकस करते हैं, अलर्ट होते हैं, तो beta, most of the time हम बीटा में रहते हैं, और बीटा में हम एक जगह नहीं रह पाते। जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बताया, हम अलग-अलग चीज़ें सोचने लगते हैं अपने दिमाग में, हम बहुत सारी चीज़ों को एक साथ सॉल्व करने की कोशिश करते हैं जो कि हमसे हो ही नहीं पाता है। फिर at the end of the day आपको डिप्रेशन हो जाता है, ठीक। अच्छा, जो बीटा होती है वो फोकस रखती है आपको, जो गामा होती है वो हाई परफॉर्मेंस, आप कोई एग्जाम दे रहे हो, एक जगह एकदम कॉन्सेंट्रेट करके आप जब कोई काम करते हो, आप कोई बहुत टेक्निकल काम कर रहे हो, ठीक है, आपको मतलब ही नहीं है, आप ऑफिस का काम कर रहे हो, ठीक है, तो आपका गामा, आपके बॉस ने आपको इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि ये काम आज हो जाना चाहिए, तो आप एकदम लगे पड़े हो, आपको मतलब ही नहीं है कब लंच हो गया कब क्या हो गया, ये होती है गामा। डेल्टा क्या होती है, देखो या आप सभी ने एक चीज़ महसूस करी होगी, कभी-कभी हम सोने चलते हैं तब तक कोई हमें उठा देता है और हम कहते हैं यार अभी तो नींद आई थी, तुमने तुरंत उठा दिया। आप याद करने की कोशिश करो, उस नींद में आपको कुछ सपने आते हैं, कुछ अजीब से, मतलब जो दिन में आपने देखा है कुछ नहीं देखा है, आपको हल्का सा सपना आना शुरू ही होता है और वो आपको बहुत अच्छे से याद रहता है। अगर आप सो जाओगे तो वो सपना आप शायद भूल जाओगे और 90% चांसेस है कि आप भूल जाओगे आपने शुरुआत कहाँ से करी थी सपने की, क्योंकि हम ये आ, जानते हैं कि हम अपने सपनों का सिर्फ कुछ ही परसेंट याद रख पाते हैं, ठीक। तो ये जो होती है वो नैप के टाइम, नैप माने छोटी सी जो नींद होती है हमारी, ठीक है, ये हम उस स्टेट में डेल्टा के। और थीटा मतलब जब आप गहरी नींद में सो रहे होते हो, सपने देख रहे होते हो, है ना, तो वो हमारी थीटा की स्टेज होती है। तो हमें आना है अल्फा पे। हम अल्फा पे कैसे आएंगे? देखो हुआ क्या, जो Silva ने जब आ, ये चीज़ें अपनी बेटी पे अप्लाई करी अपने घर में, हुआ क्या कि उनका जो घर था वो बहुत ही मिडिल क्लास लोग थे। आ, मैंने जैसा कि आपको बताया कि वो पहले एक फैक्ट्री में काम करते थे, फिर उन्होंने साइकोलॉजी की पढ़ाई करी और उसके बाद उन्होंने ये सारी चीज़ें निकाली। तो मैं आपको बताऊं कि जब ये सारी चीज़ें उन्होंने अपने बच्चों पे ट्राई करी, अपने घर वालों पे, तो रिजल्ट्स उनके अजीब से हो गए थे। मतलब क्या हुआ कि वो एक दिन अपनी बेटी के साथ बैठे हुए थे और उसको कुछ पूछ रहे थे, कुछ क्वेश्चंस। उनको आश्चर्य तब हुआ जब वो उनकी बेटी ने वो वाले आंसर बता दिए जो उन्होंने अभी पूछे भी नहीं थे। जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि आप अपने किसी रिलेटिव के साथ जब जाते हो और एक गाना गाने लगते हो जो उसके दिमाग में होता है, तो उनकी बेटी उनका माइंड रीड कर पा रही थी। आ, मतलब आ, जो उनके फादर थे Jose Silva, तो उनका माइंड रीड कर पा रही थी। तो इस वजह से जो है उन्होंने इसके आश्चर्यचकित कर देने वाले जो रिज़ल्ट हैं वो देखे। और जो उनके पड़ोसी हैं, फिर उन्होंने कहा कि देखा कि इनके बच्चों में ऐसा चेंज कैसे हो रहा है कि मतलब इतनी हाई परफॉर्मेंस दे रहे हैं इनके बच्चे, हर चीज़ में आगे निकल रहे हैं। तो वो उनके पास गए, उन्होंने पूछा, करते करते इन्होंने फ्री में 50 लाख लोगों को या 5 लाख लोगों को करवाया ये कोर्स, और फ्री में करवाया Jose Silva जी ने। बाद में इन्होंने पेड कर दिया। अब पूरी दुनिया इसको करती है, ठीक है। और मैं आपको बताता हूँ ये पूरी दुनिया करती कैसे है। आपने देखा होगा कि ध्यान की मुद्रा में जो पोजीशन होती है मेडिटेशन की, इस तरह से आंख बंद करके जो शिव जी की मुद्रा होती है उस तरह शांत मुद्रा में लोग बैठते हैं। लेकिन वो करते क्या हैं वो मैं आपको यहाँ सिखाता हूँ, क्योंकि वो सीख के आते हैं किसी इंस्टीट्यूशन से जहाँ की फ़ीस मैंने आपको बताई पचास हज़ार से डेढ़ लाख रुपए तक की हो सकती है, ठीक है। तो मैं आपको फ्री में बताता हूँ ये होता क्या है, ठीक। देखो सबसे पहले आपको एक शांत जगह ढूंढनी है। मेडिटेशन, मेडिटेशन माने जो आपका ध्यान होता है उसके लिए आपको एक शांत जगह ढूंढनी है। सुबह हो सके तो अच्छा है, ठीक।
उसके बाद आप अपनी आंख बंद कर लेंगे। सबसे पहला स्टेप है आप आंख बंद करेंगे, और आंख बंद करने के बाद जो आपकी प्यूपिल है, जो आपकी पुतली है, ठीक, जो आंख होती है जिससे आप देखते हैं, ठीक है, इसको आप 20 डिग्री ऊपर कर लेंगे। अब मैं इसका डायग्राम आपको बना के दिखा देता हूँ। देखिए, जैसे ये हमारी आंख है, ठीक, अभी आप सीधे देख रहे हो, ठीक, आपको ये सीधे ना ले जाके आपको इसको 20 डिग्रीज पे ऊपर ले जाना है यहाँ पे, ताकि आप यहाँ देखो, समझे। मानो ये मेरी आंख है, मैं यहाँ देख रहा हूँ, अब मुझे यहाँ देखना है इस तरफ। जितनी देर आप ये मेडिटेशन करेंगे आपको ये पुतली यहाँ पे रखनी है, इस जगह पे, समझ रहे हो, ठीक। पहला पॉइंट ये हो गया। फिर हो गया आपको 100 से लेकर 1 तक की गिनती करनी, और कुछ नहीं करना है। अपने मन में कोई आपको ओम का उच्चारण नहीं करना है, आपको कोई मंत्र नहीं बोलना है, आपको अपने दिमाग को प्रोग्रामिंग करनी है, ठीक। आपको 100 से लेकर 1 तक बोलना है, लेकिन आप ऐसे नहीं करेंगे। जो हिंदी में बोलना चाहते हैं वो हिंदी में बोल लें, जो इंग्लिश में बोलना चाहते हैं वो इंग्लिश में बोलें, ठीक। तो आप ऐसे नहीं करेंगे 100, निन्यानवे, अठानवे, सतानवे, ठीक है, या फिर hundred, ninety eight, ninety nine, ninety eight, ninety seven, इतनी तेज़ी तेज़ी से नहीं। आप बोलोगे 100, 99, 98, हर एक उसमें, आ, जब आप पीछे जाओगे 100 से नौ, निन्यानवे, अठानवे, सतानवे, है ना, तो आप 2 सेकंड का गैप रखोगे। हर नंबर को बोलने से पहले इतनी शांति में आपको करना है, ठीक। ये आपको करना है पहले, और उसके बाद जब आपका ये हो जाए, <clears throat> जब आप 1 तक आ जाओ, ठीक, तो आपको क्या करना है, चौथे स्टेप पे आना है। चौथा स्टेप बहुत सिंपल है, आपको 1 से लेकर 5 तक बोलना है सेम तरीके से, 2 सेकंड का गैप रहेगा, लेकिन हर टाइम जैसे ही आप बोलोगे 1, 2 सेकंड का गैप, फिर आप बोलोगे each time I do this I feel relax. मतलब हिंदी में बोलना चाहो तो हिंदी में, आपको जो लैंग्वेज अच्छी लगती है आप उसमें बोलिए, ठीक। मान लो आपको शराब छोड़नी है तो आप कहोगे जब जब मैं ये काम करता हूँ तब तब मुझे शराब से दूर जाने का मन होता है, मैं शराब छोड़ रहा हूँ। आपको पॉजिटिव चीज़ें बोलनी है जो भी आप चाहते हो। जब जब मैं ये कर रहा हूँ तो मुझे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम पढ़ने में, आ, ज़्यादा आसानी होती है और मैं फोकस कर पाऊँगा। जब जब, आ, मैं ये करता हूँ मैं रिलैक्स हो रहा हूँ। अगर आपको डिप्रेशन है, अगर आपका रिलेशनशिप टूटा है, तो आपको बोलना है जब जब मैं ये करता हूँ तो मुझे वो यादें ख़त्म हो रही है, मैं लाइफ में आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है, मूव ऑन कर रहा हूँ। तो आपको सेकेंड स्टेप ये करना है, और ये आपको 5 बार करना है, है ना। 5 बार आप ये लाइन बोलोगे, 1 से लेके 5 तक बोलोगे तो 5 बार आपकी ये लाइन हो जाएगी। फिर देखो इसको हम बोलते हैं एंट्री। alpha state में जाने की एंट्री ये है, लेकिन आप तुरंत आंख नहीं खोलोगे। ये है आपकी एग्जिट।
ये आपकी एग्जिट, बाहर निकलने की, ठीक। पहले आप एंट्री ले रहे हो alpha stage में रिलैक्स होने की। देखो कहते हैं ना कि हमको रिलैक्स होना है, लेकिन कैसे हो गया आप, आपको तरीका क्या है? शांत मन को शांत करने का यही तरीका है, ठीक। तो क्या है कि आपको एग्जिट लेनी है, फिर when I will open my eyes I will be a relax person, आपको ये बोलना है, मतलब जब मैं आँख खोलूँगा, तो अगर आप शराब छोड़ना चाहते हैं तो आप बोलोगे कि जब भी मैं आँख खोलूँगा तो मैं ये शराब से दूर जा जा चुका हूँ, या मुझे शराब अच्छी नहीं लगेगी, या मैं छोड़ रहा हूँ। या फिर आप अगर डिप्रेशन में हो तो आप बोलोगे कि जब मैं आँख खोलूँगा तो मैं रिलैक्स फील करूँगा, अच्छा फील करूँगा, पॉजिटिव फील करूँगा, ठीक है। तो पाँच बार आपको ये लाइन बोलनी है। और लास्ट में क्या है कि आप अपनी आँखें खोलोगे और बोलोगे अब मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप अपने आप से बोलोगे आँख खोल के, और ये आप वाकई में बोलोगे, ये कोई रटी रटाई लाइन नहीं है। जब आप इतना मेडिटेशन करोगे ना तो आप अपने आप बोलोगे। और मुश्किल से ये कितना टाइम लेगा आप खुद कैलकुलेट कर लो। हंड्रेड इंटू टू सेकेंड कितना हो गया, टू हंड्रेड, टू हंड्रेड सेकेंड, या फिर कुछ ऐसे आप मान लो तीन, मैं, मैं कहता हूँ आप इसको तीन सौ सेकेंड मान लो, और इसमें आपको कुछ सेकेंड्स लगेंगे। तो ये कितनी देर का मेडिटेशन, बहुत ज़्यादा पंद्रह मिनट का मेडिटेशन, आधे घंटे से ज़्यादा का मेडिटेशन नहीं होगा अगर आप शुरुआत में भी कर रहे हो। आपको बहुत शांति मिलेगी इससे, ठीक। फिर क्या होगा कि जब आप इस चीज़ को आपको कितने दिन करना है, देखो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, देखो इस चीज़ को आपको करना है पहले दस दिन में फिफ्टी टाइम्स, ठीक। आ, नहीं सॉरी मैं क्या लिख रहा हूँ, sorry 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 sorry. देखो आपको क्या करना है, पहले दस दिन आपको ये सौ की गिनती गिननी है, सौ से वन तक, ठीक। फिर उसके बाद जो अगले के दस दिन है उसमें आपको पचास से लेके एक तक की गिनती करनी है, और ये आपका सेम रहेगा, ये आपका कांस्टेंट रहेगा कि आपको पांच बार ये करना ही करना है, ठीक। फिर अगले दस दिन पे आपको ट्वेंटी फाइव से लेके वन तक, और फिर अगले दस दिन पाँच से लेके एक तक, चालीस दिन लाइफ चेंज्ड, ज़िंदगी बदल गई आपकी चालीस दिन के अंदर। सॉरी ये क्या लिख रहा हूँ मैं, दस, चालीस, ठीक, चालीस दिन आपकी ज़िंदगी बदल चुकी है। अब आप इसको फोर्टी डेज़ के लिए ट्राई करिए और कमेंट सेक्शन में वापस आके बताइएगा कि क्या ये आपको काम करा या नहीं करा। देखिए मैं आपको ये बता दूं कि ये पढ़ाई मैंने करी है P G D C F T में, एक कोर्स है उसका नाम है P G D C F T, post graduate diploma in counselling and family therapy, ठीक। तो ये वाले कोर्स में मैंने ये वाली चीज़ पढ़ी थी और हम इस चीज़ को करवाते भी हैं कई लोगों को। तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बनाना चाहिए, क्योंकि रोज़ मैं एजुकेशनल वीडियो बनाता हूँ। आप लोगों को ये चीज़ भी जाननी चाहिए कि लाइफ में आप मतलब अगर फ्रस्ट्रेट हो चुके हो या फिर परेशान हो चुके हो तो आप कैसे उस लेवल तक आओगे जहाँ पे आप जो चाहोगे वो आप अचीव कर पाओगे पॉजिटिवली। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच. जो लोग चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो शेयर कर, करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। और सभी को ये वीडियो दिखाइए जिस जिसको ज़रूरत है, जो जो भी आ, क्या कहते हैं डिप्रेशन, रिलेशनशिप प्रॉब्लम, अनएम्प्लॉयमेंट या फिर किसी भी तरह की प्रॉब्लम से जूझ रहा है, आप उसको ये वीडियो दिखाइएगा ज़रूर, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।